रोजगार में जो है मोदीजू ये गल्ट किया इपक्ष कहती है कि राम मंदिल के नाम पे एंडिये सरकार बोट लेती है इस पे क्या कहती है नहीं ऐसा कुछ नहीं है नमस्कार मैं स्याम कुमार और आप देख रहे हैं फॉर्मल टॉक्स का चुनावी कायरकरम सुनिये नेता जी अभी हम हैं जमूई लोकसवा छेतर के हरियरफुर गाउं में चलिए जानते हैं यहां की जनता से कि वो इस बार किसका चुनाव कर रही है और किन मुद्धों को लेकर वो अपने परत्यासी से क्या कुछ मांग रखेंगे अपने छेतर के लिए बबा आपकी बार क्याका चुना करा है यहां पड़ी काम हो ले कुछ हो काम चाह ले बहुत वह योजना के लाबु मिला करे है बर्धा पंशन मिला है व्रिधा पंशन मिला है कि बिले मतलब कि हाता से दे एले पहते हात पैस्वत दे ले ओकरा में अभी भला म कोई फैदा काइकि आव तो खाता पर आ जाया है अब की बार किसका चुनाव कर रहे हैं अरुन भारती आए हैं चेत्र में अभी तक नहीं आए आज आने वाल अब की बार किन का चुनाव कर रहे हैं मोदी जी पर रोजगार को लेके लांचन लगा इस पर क्या करेंगे और रोजगार दे रहे हैं जी रोजगार दे रहे हैं उन्निस तारीक को चुनाव है और प्रत्यासी के अभी तक च्छेत्र में विजिट किये हैं जी किये हैं पर योजणा का लाव उठा रहे हैं परद्धनमंत्री का जी उठा रहे हैं को योजना बता दीजें अबी किसांत किसांसमान नीदि योजना वाला जो आता है पैसा वह आ रहा है हमारे यहां और गहूं चावल फिर्य में दे रहे हैं मौदी जी जी अनाज एगर फिरी में मिल जाता है तो क्या खर चल जाएगा रोजगार तो नहीं मिला है फिर भी पहले कुछ नहीं मिलता है मिलता था अभी वो भी मिल ल्राय और अगर मोधी जी फिर जीते हंगे तो और कुछ मिलेगा आसा ही है हम लोगों का विपक्ष कहती है कि राम मंदिल के नाम पर एंडिया सरकार बोट लेती है इस पर क्या कहेंगा नहीं ऐसा कुछ नहीं है अब की बार किनकी चुनाब कर रहे हैं अब की बार तो देखिए मुद्दा तो बीजेपी और आर्जेडी के है तो एक चलिए हमने बीजेपी को ही सब्सक्राइब करेंगे और अरून भारती पर परिवारबाद का आरोप लग गया है इस पर क्या कहेंगे नहीं यह चीज तो मुझे मालूम अरून भारती चिराग पासवन के बहनोई है ठीक है लोग कह रहा है कि परिवारबाद किये हैं चिराग पासवन यहां पे इस पर क्या कहेंगे नहीं देखे होता है पॉलिक्स में माली यह सब कोई अपने को ही लाना चाहता यह तो है कुरसी कोई आदमी नहीं छोड़ता च परिपेंड है देखिए क्या करेंगे जनता कोई परत्यासी आया है छेत्र में अभी तक तो नहीं आया है बट आज आने वाले हैं वही अरून भारती जी बोले हैं कि उन्होंनों आज हरियर पुर गांप आएंगे अब की बार किसका चुनाव कर रहे हैं इस बात तो हम सवाल उठ रहा है कि रोजगार नहीं दिये मोधी जी क्या कहांगे यह बाततों सच में की निकलेंगे तो रोजगार देंगे जरूर कुछ न्युजद रोजगार करेंगे रोजगार का सेजन इस वार जरूर करेंगे आसा उमीद तो यह है और हम लोग एसी आसा उमीद के साथ इस वार हैरिकॉपटर साथ पर भोड़ देगे कि यह सबसे बड़ा खेद है हम लोगों को बत्यासी परत्यासी को पैचानते हैं प्रदोंगों का जन्सभाम देखें एक यह का यह आयत वल्लोपूर एजमुर्ण तो जो वोट देंगे वो मतलब कि परत्यासी के आधार पर देंगे या फेसे कोई नहीं आए अगर कि कोई नहीं आए तो सबसे अच्छा तो मोदी जी है ने इसी का कि उन्हें को वोट पड़ रहा है काम हुआ यहां पर काम कुछ बेक्तिकत कुछ काम नहीं हुआ लेकिर आउ काम हुआ है गाव में काम केंद्री के अनिश्वार ही हो रहा है मैंने राज के अस्तर से तो बहुत कम हो रहा है कोई परत्यासी आये हैं गाव में अभी तक अभी तो फिलाल लगता है नौमनेशन ही हुआ है अभी परत्यासी का दोरा सिर्फ जो है जगा अभी से भेगरा ब के वर किनको होट दे रहे हैंं कि चल रहा हैं करने मोदी जी खाया रहे हैं दो दॉ नहीं आए गाउं में काम हुआ है चिराग पास्मान के काल में तो हुआ है थोड़ा बहुत रोड़ बेबना है और मोदी जी का जो है बिर्दापेंसन किसान को है और जो अनाजबाला कार्जक्रम है वो भी मिल रहा है तो इसमें मुटा मुटी ठीक है रोजगार के लिए के बार बार सवाल उठता है कि रोजगार नहीं मिर रहा है क्या कहते हैं इसमें रोजगार के लिए तो मोदी जी ठीक नहीं किये और नितिस कुमार भी ठीक नहीं किये जो कि मास्टर का बाली उन्होंने पूरा दिया सब स्टेट को दे दिया यहां का मारा चला गया और मोधी जो है को मुद्दा ले लिया मंदिर का और उसमें बोट ले रहे और रोजगार को खत्म कर दी रेल्वे में निकाल ले तो पूरा ड्रयावर को पांच जार बेकिंसरी दिया और उसके बाद फिर इसी तरह समें कटोती कर रहा है रोजगार में जो है मोधी तो ये वलत किया